नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं टीजीटी मेडिकल के कमीशन के जो प्रीवियस 2018 में रहा था उसके जो क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, पूरे क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। सो प्लीज़ चैनल के साथ बने रहें। आप, आपको चैनल अच्छा लगता है, आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो जो आज का वीडियो है चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं टीजीटी मेडिकल के जो मेडिकल का जो एटीन, 2018 में कमीशन हुआ था उसके क्वेश्चंस की हम बात करेंगे, उसका क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। First question, the main cause of extinction of the species from the tropics is. तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, एफोरेस्टेशन, डिफोरेस्टेशन, पॉल्यूशन और सॉइल एरोजन। तो हाईलाइटेड क्वेश्चन जो होगा वो, जो हाईलाइटेड ऑप्शन होगा सॉरी, वो राइट आंसर होगा। तो डिफोरेस्टेशन जो है वो कॉज है extinction of the species, species इसी की वजह से ख़त्म हो रही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। A phylum common to unicellular animals and the plant is, तो यहाँ पे ऑप्शन ए मोनेरा दिखा दे रखा है, B Protista, C fungi and D Plantae. तो इसका राइट ऑप्शन रहेगा B, that is the Protista. Protista जो है वो यूनिसेलुलर एनिमल्स और प्लांट की तरह कॉमन फाइलम है, दोनों का कॉमन फाइलम था वो। नेक्स्ट बात करते हैं question number third, if the diploid number of a flower plant is 36 but would be the chromosome number in its endosperm. तो ध्यान से देखिए इन्होंने क्या बोला हुआ है, यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं। If the diploid number of the number of the flower plant is 36 but would be the chromosome number in its endosperm. तो एंडोस्पर्म में उसके कौन सा रहने वाला है, ठीक है। तो हप-, अगर हम डिप्लॉइड की बात कर रहे हैं तो ये 36 बता रहा है, अगर हेप्लॉइड की बात करते हैं तो हेप्लॉइड में कितने होंगे, 18। ध्यान से देखिए, हेप्लॉइड में 18, डिप्लॉइड में 36। और जो क्रोमोसोम नंबर होता है एंडोस्पर्म में वो होता है ट्रिप्लॉइड। ध्यान से क्या होता है वो ट्रिप्लॉइड। तो ट्रिप्लॉइड मतलब कि 18 का 3 गुना, तो 18 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो आपका क्या आएगा 54। तो राइट आंसर इज 54। ये कुछ एक क्वेश्चंस होते हैं जो कि उन्होंने ट्रिक बेस पे बताए होते हैं, हमें पता होना चाहिए कि एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है। तो ट्रिप्लॉइड निकालने के लिए हम सिंपली उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं हैप्लॉइड के जो हैप्लॉइड क्रोमोसोम नंबर आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं प्रोटीन रिच एल्गी इज. तो यहाँ पे सारी एल्गीज बताई हुई है, प्रोटीन रिच कौन सी है, तो स्पेरेनुला जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। Next question number fifth, the largest antherozoids are found in. तो कौन से में होता है लार्जेस्ट, तो साइकस का जो एंथ्रोजॉइड्स होता है वो सबसे सॉरी लार्जेस्ट होता है।
नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की, which of the following is a unicellular sac fungus, तो इसमें क्या आएगा? सैक्रोमाइसिस। सैक्रोमाइसिस जो होगी वो यूनिसेलुलर सैक फंगस है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Meiosis take place in option A Candida, B gemmules, C megaspores and D meiocytes. तो किसमें होगा? म्यूसाइट्स में। Next question number eight, turbellarians are free living, तो क्या होते हैं ये? Flatworms. Next option, sorry question number ninth, a poisonous lizard is, तो Heloderma is poisonous lizard. Next question number tenth, gill cover is absent in, तो मैं सारे ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली राइट आंसर से हमें मतलब है, तो मैं राइट आंसर बता रहा हूँ। शार्क इसका राइट आंसर रहेगा, इसमें जो होगा गिल कवर एब्सेंट होता है। नेक्स्ट बात करते हैं question number eleventh, which of the following is an egg laying mammal, तो इसमें प्लेटपस जो है वो एग लेइंग मैमल है। Next question number twelve, haemocoel is found in, तो हीमोसियोल क्या होती है? कैविटी होती है जिसमें ब्लड चलेगा, तो हीमोसियोल किसमें पाई जाती है? तो ऑर्थोपोड्स में हीमोसियोल्स होती है। Next, polyphase is absent in, तो ऑरेला में, सॉरी ऑरेलिया में पॉलीफेज एब्सेंट होता है। Next question number fourteen, a waxy substance secreted by honey bee to repair comb is called, तो क्या बोलते हैं उसको? प्रोपोलिस। प्रोपोलिस जो होता है वो वैक्सी सब्सटेंस होता है। Next question number fifteenth, the tube feets are locomotory organs of, तो किसमें होते हैं वो? रेप्टाइल्स में नहीं होते हैं, स्पाइडर में नहीं होते, कैटफिश में नहीं होते, स्टारफिश में ट्यूब लाइक ऑर्गन्स होते हैं जो कि लोकोमोटरी लोकोमोशन का काम करते हैं। Question number sixteen, which of the following shows polymorphism, तो साइलिया, इसमें सारे आएंगे, ऑल the above और all of these. Next question number seventeen, in which phylum the body is segmented, तो सेगमेंटेड बॉडी किस किंगडम की, सॉरी किसकी होती है? एनलिडिया की। एनलिड्स होगी इनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following is an oviparous animal, sorry mammal, तो इसमें आएगा ऑर्निथोराइकनस।
Next question number nineteenth, which of the following is a flightless bird? तो इसमें से फ्लाइटलेस बर्ड कौन सा है जो उड़ नहीं सकता है? तो that is Struthio. Next question number 20, Raphelum is present in the ovary of the flower of the mustard. Next question number twenty first, periderm is formed by, तो पैलोजन से बनता है periderm. Next question number 22, epiblema is the characteristics of, तो किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है ये? मोनोकोट रूट्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है epiblema. Next question number 23, jute fibres are obtained from, तो जूट फाइबर्स जाइलम से नहीं होते, एंडोस्पर्म से नहीं होते, पिथ से नहीं होते, तो किससे बनते हैं ये? सेकेंडरी फिलोम से जनरेट होते हैं। Next question number twenty fourth, mast cells secrete, तो इसमें से मास्ट सेल्स क्या सेक्रेट करते हैं? तो हेपरिन सेक्रेट्स करते हैं। Question number twenty fifth, compound size are found in, तो कंपाउंड साइज किसमें होती है? इन ऑप्शन बात करें हम तो कॉकरोचेस में पाई जाती हैं। Next question number 26, which of the following is the simplest amino acids? तो ग्लाइसिन जो है वो that is the simplest amino acids among the all amino acids. Next question number twenty seventh, quantasomes are present in, तो ग्रेना में होते हैं ये क्वांटासोम्स जो एनर्जी को स्टोर करके रखते हैं in the form of quanta. Next twenty eighth, is cell swell up when kept in, तो सेल कब स्वेल अप करेगा? जब उसको हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखेंगे। ओके, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में वो श्रिंक कर जाएगा, आइसोटोनिक में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, तो हाइपोटोनिक में वो स्वेल अप कर जाएगा। Next question number twenty ninth, cell theory is not applicable for, तो वायरस के लिए सेल थ्योरी एप्लीकेबल नहीं होता है। जैसे अभी भी हम अगर बात कर रहे हैं तो वायरस की जो स्टडी करना है दैट इज़ मोस्ट टफ, क्योंकि ये अपना जो डीएनए है वो कंटिन्यूसली चेंज करते रहते हैं, तो इस, इसलिए इनकी जो सेल, जो सेल थ्योरी है वो वायरसेस के लिए एप्लीकेबल नहीं होती है। Next question number 30, the enzymes that cut DNA is, तो इसके लिए ऑप्शन डी रहेगा right answer, restriction endonucleases. Most of time हम क्या करते हैं कि लाई-, लाइजेस जो एंजाइम्स होते हैं वो ब्रेकडाउन का काम करते हैं, बट इसका राइट आंसर डीएनए लाइजेस नहीं रहेगा। लाइगेजेस जोड़ने का काम करते हैं, नो डॉट सी होंगे, पॉलीमराइजेस भी जोड़ने का काम करते हैं, बट तोड़ने का काम जो कट करने का काम करता है दैट इज रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस। तो मोस्ट ऑफ जो कैंडिडेट्स होते हैं वो इसको टिक करके आ जाते हैं, तो ये रॉन्ग आंसर होगा।
Next question number thirty first, a plant cell attains turgidity due to, तो एंडोऑस्मोसिस की वजह से जो उसमें टर्जिडिटी होती है। Next question number thirty two, the factor most important in regulating transcription is, तो light is the most important factor. Next question number thirty three, boron is the green plant assist in, तो शुगर ट्रांसपोर्ट के लिए बोरोन हेल्पफुल होता है ग्रीन प्लांट्स में। Next thirty four, denitrification is carried out by, तो स्यूडोमोनास जो है वो डीनाइट्रिफिकेशन करता है, और नाइट्रिफिकेशन कौन से करते हैं, राइबोज, राइबोसोम बैक्टीरिया जो होते हैं वो नाइट्रिफिकेशन करते हैं, और डीनाइट्रिफिकेशन क्या करता है, Pseudomonas. Next question number thirty five, Knaze sorry Knaze anatomy is observed in, तो सी फोर प्लांट्स में कनाज एनाटॉमी पाई जाती है।